गुरुमोरी चिलडर्ण तुड़े क्वा स्टार्ट जॉए लैसन लैसन नेमीट माईक्रोब्स च्ञेप्टर नमब्र सिक्स लास् फोर्ट सब्जेक सइन्स देर्从ेट स्टुडेंaid जो से लिंक्रोब्स के बारे में समझ ना कु Türkiye माईक्रोब्स क्या होता है देखे, यह होता है, micro means very small, micro means very small, जो क्या है, बहुत छोटा होता है, जिसको हम क्या अपने नगन आखों से नहीं देख सकते हैं, देखे, यह जो एक chapter है, इसमें है, micro means very small, जो micro होता है, वो बहुत छोटा क्या होता है, एक, क्या होता है, germs होता है, microbes are, क्या है, teeny living organism that can be seen only through a microscope जो microbes होता है एक इतना छोटा क्या होता है living organism होता है that can be seen only through a microscope जिसको हम only किस पर देख सकते हैं microscope सुक्छुम धर्से के दुवारा ही देख सकते हैं उसको हम आपने क्या है खुले आखों से नहीं देख सकते हैं they are everywhere but we cannot see them because of their size जो microbes होते हैं वो हमारे क्या है चारो तरब क्या होते है उपस्तित होते हैं लेकिन हम उसको क्या है देख नहीं सकते हैं क्यों नहीं देख सकते हैं क्यों जो उनका size होता हो क्या होता है बहुत छोटा होता है जिसको हम अपने आँखों से कहें फले आँखों से देख नहीं सकते हैं microbes grow and multiply rapidly wherever they get moisture, warmth, food and air जो microbes है वो grow करता है and multiply rapidly जहां क्या होता है उसको क्या मिलता है moisture मिलता है warmth होता है food मिलता है और हवा होती है जल्दी से क्या करता है grow करता है they may grow and multiply in air, water, soil and inside and outside our body जो microbes होता है वो यहां तक भी grow कर सकता है चाय हो हवा हो चाय हो water हो चाय का soil मिठ्थी हो या inside inside मैं अंदर या outside of our body यह हमारे सरी के अंदर भी और बहार भी हो क्या कर सकता है grow कर सकता है some microbes are useful to us जो microbes होते हैं वो कई परकार के होते हैं इसमें जो में लिका है four types के क्या है microbes पाए जाते हैं वह है आपका bacteria, protozoa, virus and fungi तो dear students जो kinds of microbes है four types के उसके बारे में आपको next video में आपको पड़ाएंगे Thank you